Hello student, welcome to my channel innovationwifistudy. I am Roshan. आज अपन शुरू करने जा रहे हैं क्लास इलेवेंथ का math. तो उसमें हमारा पहला ही चैप्टर रहेगा, उस चैप्टर का नाम है समुच्चय यानी सेट। NCERT आधारित सिलेबस है, न्यू जो न्यू सिलेबस लगाया गया है अब, अब की बार, उस पे हम चर्चा करने वाले हैं। तो सेट क्या होता है पूरा हम बेसिक से पढ़ेंगे, इसके बाद में क्वेश्चनों पे चर्चा करेंगे। तो आज की क्लास हमारी कंप्लीट बेसिक पे रहने वाली है। भी सेट किसे कहते हैं, सेट कितने टाइप के होते हैं, सेट को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, किस प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं। तो चलिएगा पूरी क्लास में बने रहिएगा। सबसे पहले आता है समुच्चय, यानी हम इसको बोल सकते हैं सेट। और सेट किसे कहते हैं, अब आपको यहाँ पे डेफिनेशन है सेट की कि वस्तुओं के सुपरिभाषित समूह अथवा संग्रह को क्या बोलते हैं, सेट बोलते हैं या समुच्चय बोलते हैं। अब वस्तुओं के सुपरिभाषित समूह, सुपरिभाषित का भी मीन्स बताएंगे, लेकिन वस्तुओं के सुपरिभाषित समूह अथवा संग्रह को क्या बोलते हैं, सेट बोलते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं बोलूं भी कक्षा के कोई भी कक्षा है और कक्षा के विद्यार्थियों की संख्या एक सेट के रूप में होती है। जैसे कक्षा के विद्यार्थियों की संख्या, कक्षा के विद्यार्थियों की संख्या एक सेट होती है। दो नंबर पे हम बोल सकते हैं भी देश के राज्यों की संख्या या भारत के राज्यों की संख्या भी एक सेट है। अब इसके तीन नंबर पे हम कुछ भी बोल सकते हैं, जैसे दो के गुणज, दो के गुणज जो कि 20 से कम हो, जो कि 20 से कम हो, या हम बोल सकते हैं द्विआधारी पद्धति में अंकों की संख्या, द्विआधारी, द्विआधारी पद्धति, द्विआधारी पद्धति, द्विआधारी, आधारी लिखो, पद्धति, द्विआधारी पद्धति में अंकों की संख्या, में अंकों की संख्या, ये सभी क्या है एक सेट के रूप में आते हैं। जैसे किसी परिवार में सदस्यों की संख्या, किसी गांव में जनसंख्या या किसी गांव में महिलाओं की संख्या, किसी गांव में पुरुषों की संख्या, ये क्या आते हैं, एक सेट के रूप में आते हैं। स्कूल में विद्यार्थियों की संख्या, स्कूल में जैसे स्टाफ की संख्या, वो क्या आती है, एक सेट के रूप में आती है। तो सुपरिभाषित का मीन्स अब यहाँ से बताएंगे। जैसे किसी स्कूल में किसी टीचर को बोल दिया भी सर आप इस क्लास में से पांच स्टूडेंट जो कि टॉप फाइव में है उसका चयन करना है, तो वो टीचर क्या करेगा, अपने हिसाब से पांच, अपने सब्जेक्ट के हिसाब से या अपने हिसाब से पांच स्टूडेंट को चुनेगा। लेकिन अगर किसी मैम को बोले, जैसे कोई हिंदी वाले मैम है, उसको बोले भी आप फाइव स्टूडेंट का चयन कीजिएगा इस क्लास में से, तो वो अपने हिसाब से अपने सब्जेक्ट के हिसाब से चयन करेगी। वो यानी उसका चयन करने का, यानी टीचर ने जो बच्चे चयन किए हैं और वो जो मैम ने बच्चे को चयन किया है पांच पांच जिन्होंने भी किया है, तो वो ये कोई जरूरी नहीं भी दोनों के सेम आएंगे, भी एक दो बच्चे सेम हो सकते हैं, कोई जो टॉप है टॉप वन या टॉप टू में फर्स्ट सेकंड रैंक में है, लेकिन उसके जो हिसाब से अलग अलग स्टूडेंट आएंगे, तो वो क्या एक सुपरिभाषित नहीं है। लेकिन यहाँ पे सुपरिभाषित का मीन्स है, जैसे मैंने यहाँ पे ये लिखा है, इसका चार नंबर एग्जाम्पल देखिएगा कि द्विआधारी पद्धति में अंकों की संख्या एक सुपरिभाषित है। अब द्विआधारी पद्धति आप जानते हैं उसमें अंकों की संख्या एक और जीरो होती है, एक और जीरो होती है। तो आप जानते हैं ये दो नंबर आएंगे इसमें। आप किसी से पूछो, आप किसी टीचर से पूछो या किसी मैम से पूछो या किसी स्टूडेंट से पूछो या कोई भी व्यक्ति से पूछोगे भी द्विआधारी पद्धति में अंकों की संख्या बताओ कौन कौन से नंबर आते हैं, तो एक और दो बोलेंगे। अब देखो ये थर्ड नंबर हमारे पास में एग्जाम्पल था कि दो के गुणज जो बीस से कम है, तो दो के गुणज जो बीस से कम है, जैसे हमारे पास में दो हैं, चार हैं, छह है, आठ है, दस हैं, बारह, चौदह, सोलह और अठारह, ये एक सेट बनेगा, इसका भी एक सेट बनेगा। जैसे हमारे पास में द्विआधारी संख्याओं का सेट बना था एक और जीरो, तो ये एक सेट है, ये भी एक सेट है, ये क्या है, एक सुपरिभाषित सेट है। जबकि अगर हमें बोला जाए भी किसी कक्षा में पांच विद्यार्थियों का चयन करना है जो कि टॉप फाइव में है, या हमें बोला जाए भी ऐसे पांच देशों का चयन करना है जो कि गरीब गरीब है, या ऐसे पांच देशों का चयन करना है जो कि टॉप फाइव में है, या ऐसे कोई भी बोल सकता है ऐसे दो राज्यों का, ऐसे पांच राज्यों का चयन करें जो, जो कि गरीब है, या ऐसे पांच राज्यों का चयन करें जो कि टॉप फाइव में है। तो हम क्या अलग अलग हिसाब से प्रत्येक व्यक्ति अलग अलग हिसाब से क्या है चयन करेगा, तो वो क्या है सुपरिभाषित नहीं होगा। लेकिन सुपरिभाषित वही सेट होगा जिनका चयन कोई कैंडिडेट, कोई भी व्यक्ति करे, सेम इसका आंसर आना चाहिए। जैसे हमारे पास में ये है, जैसे कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या हमारे पास में, कक्षा में विद्यार्थी अगर मेरे को बोला जाए भी इसमें काउंटिंग करनी है, अगर आपको बोला जाए तो आप काउंटिंग क्या है, जैसे ट्वेंटी है तो ट्वेंटी है ही भी, और भारत में राज्यों की संख्या आप काउंटिंग करोगे या मैं काउंटिंग करूँगा, जितनी है उतनी ही रहेगी। तो ये क्या है, एक सुपरिभाषित की बात आती है। समझ गए यहाँ तक भी सेट किसे कहते हैं। कक्षा में विद्यार्थियों की संख्या हो सकती है, भारत में राज्यों की संख्या हो सकती है, दो के गुणज हो सकते हैं, किसी परिवार में सदस्यों की संख्या हो सकती है। जैसे हम बोल सकते हैं प्राकृत संख्याओं का एक सेट है, प्राकृत संख्याओं का एक सेट भी हो सकता है, और होल नंबर का भी एक सेट हो सकता है, पूर्णांक का भी एक सेट हो सकता है, परिमेय संख्याओं का एक सेट हो सकता है, अपरिमेय संख्याओं का एक सेट हो सकता है, वास्तविक संख्याओं का एक सेट हो सकता है, धनात्मक पूर्णांक संख्याओं का एक सेट हो सकता है, धनात्मक रियल नंबर का भी एक सेट हो सकता है। ये बहुत सारे सेट हो सकते हैं। अब चलिएगा नेक्स्ट पे चलते हैं। अब हमारे पास में आता है समुच्चय के निरूपण या रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट, यानी सेट को किस प्रकार से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इसके दो ही मेथड हैं, एक तो हमारे पास में सारणीबद्ध रूप या रोस्टर रूप बोलते हैं इसको, टेबुलर फॉर्म या रोस्टर फॉर्म होती है। दूसरा है हमारे पास में समुच्चय निर्माण या गुण विधि यानी सेट बिल्डर फॉर्म। क्या है, एक तो सेट बिल्डर फॉर्म है, एक टेबुलर फॉर्म या रोस्टर फॉर्म है। जैसे सबसे पहले हम लिखते हैं जैसे रोस्टर फॉर्म। रोस्टर रूप क्या होता है इसका, रोस्टर रूप में जैसे मैंने कोई सेट लिखा, ए मैंने कोई सेट लिखा है जिसमें एलिमेंट है टू, फोर, सिक्स और एट, ये कोई सेट लिख दिया। और इसके बाद में कोई भी सेट लिख सकते हैं, जैसे मैंने कोई सेट लिखा ये एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ये मैंने एक सेट लिख दिया। अब इन्हीं सेटों को अगर आप सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना चाहोगे तो कैसे लिखोगे, चलिएगा सेट बिल्डर फॉर्म में लिखते हैं। Set builder, set builder form. तो सेट बिल्डर फॉर्म में अगर लिखना चाहेंगे तो सेट ए को क्या लिखेंगे, एक्स, एक्स क्या है, एक्स दो का गुणज है, दो का गुणज है, यही बात है अभी। एक्स है वो दो का गुणज है जो कि दस से कम है, जो कि दस से कम है, ये बोल सकते हैं। या इसको अपन इस प्रकार से अलग-अलग कैंडिडेट अलग-अलग सेट बिल्डर फॉर्म में लिखेगा। जैसे आपने लिखा x और x, यहाँ पे x दो का गुणज है, यहाँ पे ये लिखना है दो का गुणज, ठीक है। X है वो दो का दो का गुणज है जो कि दस से कम है, या हम यह, यहाँ पे ये लिख सकते हैं x दो का गुणज है और x है वो लेस देन क्या है, दो का गुणज है और x less than है टेन। इससे छोटे छोटे यानी टेन से छोटे दो के गुणज कौन कौन से हो सकते हैं, दो चार छह आठ ही होंगे, और तो होगा नहीं। आप इसको अलग अलग तरीके से लिख सकते हैं। ये तो हमारे पास में होता है सेट बिल्डर फॉर्म और ये होता है हमारे पास में रोस्टर रूप या इसको बोलते हैं टेबुलर फॉर्म। चलिएगा सेकंड को हम लिख सकते हैं। सेकंड को क्या लिखेंगे, हमारे पास में x है और x क्या है, एक विषम संख्या है। X क्या है, एक विषम संख्या है। X हमारे पास में एक विषम संख्या है, इसको हम सेट बिल्डर फॉर्म में लिख रहे हैं। तो x हमारे पास में एक विषम संख्या, विषम संख्या है जो कि 10 से छोटी है, जो कि 10 से कम है। अब आप जानते हैं कि इसको मंजिले ब्रैकेट में लिखना होता है, ठीक है, मंजिले ब्रैकेट में लिखना होता है सेट को। तो हमारे पास में x एक विषम संख्या है, आप जान गए विषम संख्या है जो कि 10 से कम है। अब 10 से कम कौन कौन सी विषम संख्या हो सकती है, एक तीन पांच सात नौ हो सकती है, या आप बोल सकते हैं भी विषम संख्याएं है ये। X एक विषम संख्या है जो कि 10 से कम है। आप इसको अलग अलग तरीके से भी लिख सकते हैं। तो समुच्चय को या सेट को रिप्रेजेंटेशन करने के दो मेथड हैं हमारे पास में, एक तो टेबुलर फॉर्म या रोस्टर फॉर्म और दूसरा हमारे पास में है सेट बिल्डर फॉर्म। यहां तक क्लियर हुआ, आप लिख सकते हैं। चलिएगा अब चलते हैं नेक्स्ट पे। अब हमारे पास में इस पे एग्जाम्पल कर लेते हैं अपन, आपकी जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। अब यहां से समुच्चय सी आपको कोई सेट दिया गया, एक बटा दो, दो बटा पांच, तीन बटे दस, चार बटे सत्रह, पांच बटे छब्बीस को समुच्चय निर्माण में लिखना है। अब समुच्चय आपको दिया गया है, ये सेट बिल्डर फॉर्म में तो हमें लेके आना है, टेबुलर फॉर्म या रोस्टर रूप में आपको दिया गया है, तो इसको हमें क्या है सेट बिल्डर फॉर्म में लेके आना है। तो इसका सेट बिल्डर फॉर्म क्या लिखेंगे, सेट बिल्डर फॉर्म। इसका सेट बिल्डर फॉर्म लिखेंगे तो हम देखो सी को क्या लिखेंगे, सी। अब देखो आप दिखाई दे रहा है आपको बी एक्स, अब ऊपर क्या है एक दो तीन चार पांच, यानी एक नेचुरल नंबर चल रहा है, प्राकृत संख्या ही चल रही है कंटिन्यू। लेकिन नीचे देखो दो पांच दस सत्रह छब्बीस, कोई सीक्वेंस नहीं चल रहा, लेकिन एक कंडीशन यहाँ पे लग रही है। जैसे आपके पास में एक है, एक के स्क्वायर में अगर एक ऐड करते हैं तो दो हो जाता है, दो है, दो के स्क्वायर में अगर एक ऐड करते हैं तो हमारे पास में पांच आ जाता है, तीन है, तीन के स्क्वायर में अगर एक ऐड करेंगे तो दस आएगा, चार है, चार के स्क्वायर में अगर एक ऐड करेंगे तो सत्रह आएगा, पांच है, पांच के स्क्वायर में एक ऐड करेंगे तो हमारे पास में छब्बीस आ जाएगा। तो हम ये लिख सकते हैं ना बी एक्स और एक्स का स्क्वायर हमारे पास में क्या हो जाएगा, इसको लिखेंगे तो एक्स एक क्या है, प्राकृत संख्या है, लेकिन उसको लिखने का तरीका क्या रहेगा, हमारे पास में आ जाएगा x बराबर n, तो एक हमारे पास में प्राकृत संख्या है और हम लिखेंगे n का स्क्वायर प्लस में वन, यही होगा बी प्राकृत संख्या का स्क्वायर प्लस में एक करना है, जहां जहां n एक प्राकृत संख्या है, n एक प्राकृत संख्या है और n का मान किससे कम है, देख सकते हैं छह से कम है ना, या इसके बराबर भी लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं इसको। n का मान हमारे पास में n छह से कम है और हम जानते हैं भी प्राकृत संख्या एक से शुरू होती है, या इसको ये भी लिख सकते हैं x के बराबर, इससे ग्रेटर देन, पांच से छोटा और इसके बराबर, ये कंडीशन होगी। ये इसकी सेट बिल्डर फॉर्म आ गई। क्लियर हुआ भी आपने रोस्टर रूप को सेट बिल्डर फॉर्म में लिख दिया। अब अब हम आगे चलते हैं, इसका सेकंड नंबर एग्जांपल देखिएगा। इसमें हमें क्या बोला गया है भी इसने सेट बिल्डर फॉर्म दे दिया है, अब हमें रोस्टर रूप, रोस्टर रूप में इसको लिखना है। सेट बिल्डर फॉर्म इसने दे दिया लेकिन रोस्टर रूप में लिखेंगे तो देखिएगा रोस्टर रूप, और रोस्टर रूप में कैसे लिखेंगे इसको, जैसे b हमारे पास में, अब x एक धन पूर्णांक है और x की क्यूब लेस देन सड़सठ, सिक्सटी सेवन, x की क्यूब लेस देन है सिक्सटी सेवन से, x एक धन पूर्णांक है, धन पूर्णांक जैसे एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार, ये धन पूर्णांक होंगे और उसकी क्यूब क्या है सड़सठ से कम है। जैसे एक की क्यूब एक ही होती है, दो की क्यूब दो ही होती है, दो की क्यूब सॉरी आठ होती है, तीन की क्यूब हमारे पास में सताइस होती है जो कि सड़सठ से कम है, चार की क्यूब हमारे पास में चौसठ है जो कि सड़सठ से कम है, पांच की क्यूब ज्यादा चली जाएगी।
चार की क्यूब चौसठ, ठीक है, सड़सठ से कम है। पांच की क्यूब देखो सड़सठ से कम है या ज्यादा है, पांच की क्यूब सड़सठ से ज्यादा है तो वो नहीं लेंगे। अब हमारे पास में रोस्टर रूप क्या आएगा, एक दो तीन चार, ये चार नंबर, चार एलिमेंट आएंगे इसमें। अब ये इसका सेट बिल्डर फॉर्म से रोस्टर रूप आ गया। अब कोई डाउट नहीं रहा होगा आपके भी सेट बिल्डर फॉर्म में कैसे लिखते हैं रोस्टर रूप को और रोस्टर रूप में कैसे लिखते हैं सेट बिल्डर फॉर्म को, लिख सकते हैं, कोई भी क्वेश्चन आ जाए। चलिएगा नेक्स्ट पे चलते हैं। अब देखो टाइप ऑफ सेट, समुच्चयों के प्रकार। अब देखिएगा हम देखते हैं कौन कौन से इसके प्रकार होते हैं। अब हमारे पास में पहला ही प्रकार दिया गया है रिक्त समुच्चय, एम्प्टी सेट या नल सेट इसको बोल सकते हैं। इसकी डेफिनेशन है वह समुच्चय जिसमें कोई अवयव नहीं होता रिक्त समुच्चय या शून्य समुच्चय कहलाता है। यानी जिसमें कोई एलिमेंट नहीं होता उसे हम रिक्त समुच्चय या नल स्पेस, नल सेट कहते हैं, एम्प्टी सेट कहते हैं। इसको हम क्या है, किससे रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हम फाई से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं, फाई से रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे कोई एक सेट है, सेट बिल्डर फॉर्म में उसको दिया गया है एक्स और हमें दे दिया बी एक्स की square is equal to minus one और एक्स एक प्राकृत संख्या है, एक्स एक प्राकृत संख्या है, एक्स एक प्राकृत संख्या है। अब ये बताओ इसको आप रोस्टर रूप में लिख सकते हैं क्या? रोस्टर रूप में इसके कितने एलिमेंट आएंगे? ये आपको सेट बिल्डर फॉर्म में दे दिया, a बराबर x, x की square is equal to minus one, ये आपको कंडीशन दे दी उसने, ठीक है। लेकिन x एक प्राकृत संख्या, ये बात और दे दी, क्या ये कभी संभव है क्या? प्राकृत संख्या आप जानते हैं एक से ही शुरू होता है और पॉजिटिव में चलता जाता है, कभी नेगेटिव में आता ही नहीं। और लेकिन नेगेटिव में आए तो क्या करें, इसका तो स्क्वायर दे दिया, तो नेगेटिव में आए तो भी उसका स्क्वायर क्या होगा, पॉजिटिव होगा। लेकिन ये कभी संभव नहीं है कि x की square is equal to minus one. तो इसमें कितने एलिमेंट आएंगे? अगर आपको रोस्टर रूप में दे दे भी, इसको रोस्टर रूप में लिखो, सेट बिल्डर फॉर्म में आपको दे दिया है, तो आप इसका रोस्टर रूप यही लिखोगे ना कि इसमें क्या है, शून्य एलिमेंट है, जीरो है, क्या इसमें जीरो है, तो इसको ये बोल सकते हैं ना फाई।
इसमें कोई एलिमेंट नहीं आएगा। कौन सा एलिमेंट लिखोगे आप? इससे कोई एलिमेंट नहीं लिखोगे तो ये कभी संभव नहीं हो पाएगा। तो ये हमारे पास में क्या है, फाई है। इस प्रकार से हम कोई और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं। चलो देखिएगा, जैसे मैंने यहाँ पे कोई दूसरा एग्जाम्पल लिया, कोई दूसरा सेट लिया, बी है एक्स, और हमारे पास में एक्स का square is less than zero, x का square is less than zero, जहां एक्स हमारे पास में कोई पूर्णांक है, एक पूर्णांक है, एक्स एक पूर्णांक है, तो क्या ये संभव है? सेम इसी तरीके का ही है, ये तो लगभग इक्वल ही है। भी एक्स का स्क्वायर लेस देन जीरो होगा जहां पे एक्स एक पूर्णांक है। चलो पूर्णांक मान लिया, नेगेटिव पॉजिटिव जो भी आएगा, लेकिन इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या माइनस से छोटा आएगा, जीरो से छोटा आएगा? नहीं आएगा। नेगेटिव लेंगे तो भी पॉजिटिव आएगा और पॉजिटिव लेंगे तो भी पॉजिटिव आएगा, तो ये कभी संभव ही नहीं है। तो इसमें भी कितने एलिमेंट आएंगे? फाइव एलिमेंट आएंगे। ठीक है, इसको लिख सकते हैं, यानी इसमें कोई एलिमेंट आएगा ही नहीं, यानी उसमें जीरो एलिमेंट आएंगे। ठीक, इसको हम फाइव से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये हमारे पास में एक ये सेट क्या है, रोस्टर रूप में फाइव है, ये भी क्या है, फाइव है। तो इस प्रकार से और भी आपके पास में एग्जाम्पल हो सकते हैं बहुत सारे। चलेगा, अब हम चलते हैं नेक्स्ट पेज। दूसरा हमारे पास में है एकल समुच्चय। ठीक है, अब एकल समुच्चय क्या होता है? वह समुच्चय जिसमें केवल एक ही अवयव हो या एलिमेंट या तत्व हो, उसे हम एकल समुच्चय कहते हैं। उसे हम क्या बोलते हैं? एकल समुच्चय बोलते हैं। जैसे मैंने कोई एक सेट बिल्डर फॉर्म में सेट लिया है, कोई समुच्चय लिया है, जैसे x, x एक सम अभाज्य संख्या, सम अभाज्य संख्या। अब ये बताओ, आप इसको रोस्टर रूप में लिखोगे तो आपने यही यही लिख पाओगे ना, x एक सम अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या शुरू कहां से होती है? दो से, दो, तीन, पांच, सात, ग्यारह, इस प्रकार से। इसके बाद में कोई सम नंबर नहीं आएगा, तो इसमें ओनली फॉर एक ही एलिमेंट होगा, तो वो क्या होगा? एक एकल समुच्चय होगा। बोल सकते हैं आप। और भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे यहां पे आपने एग्जाम्पल लिया भी x कोई है, वो x की स्क्वायर बराबर एक, एक धनात्मक पूर्णांक है, तो उसमें ओनली फॉर। जैसे आपने कोई दूसरा एग्जाम्पल लिया है, जैसे x और x एक x की स्क्वायर, कंडीशन है आपको x की स्क्वायर बराबर एक आना चाहिए और x एक धनात्मक धनात्मक पूर्णांक है। तो इसको आप रोस्टर रूप में कैसे लिखोगे? इसको आप रोस्टर रूप में लिखोगे जैसे x की स्क्वायर बराबर एक, ये कब संभव है? जब x का मान एक है। तो यहां से सेट बिल्डर फॉर्म से रोस्टर रूप हमारे पास में आ जाएगा ओनली फॉर वन, एक ही एलिमेंट आएगा, तो इसे हम क्या बोल सकते हैं? एकल समुच्चय बोल सकते हैं। अब हमारे पास में है तीन नंबर, परिमित और अपरिमित समुच्चय, फाइनाइट एंड इनफाइनाइट सेट। अब ये क्या होता है? ऐसा समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या निश्चित हो, परिमित समुच्चय कहलाता है। जिसमें एलिमेंट निश्चित हो यानी उसकी कुछ लिमिट हो, उसे क्या बोलते हैं? परिमित समुच्चय कहा जाता है। अन्यथा वो क्या होते हैं समुच्चय? अपरिमित समुच्चय कहलाते हैं। जैसे आपने बोल दिया भी सर नेचुरल नंबर का एक सेट है, वो परिमित है, भी नेचुरल नंबर का एक सेट तो जरूर है, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था, लेकिन वो बताओ परिमित है या अपरिमित। अब देखो नेचुरल नंबर का सेट आपने लिख दिया, जैसे वन टू थ्री फोर, ये आपके पास में इस प्रकार से इनफाइनाइट तक जाएगा, उसकी कोई लिमिट नहीं है, तो वो क्या है? एक अपरिमित है। ये क्या हो जाएगा? अपरिमित। और जैसे मैंने कोई एक सेट ले लिया ए, इसमें एलिमेंट है ए बी सी और डी, ये क्या है? एक परिमित सेट है। ये क्या है? एक परिमित, इसमें लिमिट है भी, इसमें चार ही एलिमेंट हैं, तो ये क्या हो जाएगा? परिमित। ये तो हमारे पास में परिमित, जैसे नेचुरल नंबर का मैंने एग्जांपल दिया था वो अपरिमित। समझ गए यहां तक? यानी जिस सेट में अवयवों की संख्या निश्चित हो, उनकी संख्या की कोई लिमिट हो, तो उसे हम बोलते हैं परिमित समुच्चय, और जिसकी कोई लिमिट नहीं हो उसे हम बोलते हैं अपरिमित समुच्चय। क्लियर हुआ? अब चलते हैं नेक्स्ट पे। ये हमारे पास में है समान समुच्चय यानी इक्वल सेट। इसकी डेफिनेशन क्या है? दो समुच्चय जिनके प्रत्येक अवयव एक दूसरे में विद्यमान हो उसे हम समान समुच्चय कहते हैं। उसके अवयव समान होने के साथ साथ अवयवों की संख्या भी समान होती है। जैसे किसी सेट में पांच एलिमेंट है तो दूसरे सेट में भी एलिमेंट क्या होंगे? पांच होंगे, और उसका क्रम अलग अलग हो सकता है, ये कोई जरूरी नहीं। जैसे मैंने कोई ए सेट लिया है, मैंने यहाँ से एक दो तीन चार और पांच एलिमेंट ले लिए। मेरे पास में कोई दूसरा सेट है, जैसे मैंने चार तीन दो पांच एक, ये एलिमेंट, इसमें देखो इसमें भी पांच एलिमेंट है, इसमें भी पांच एलिमेंट है, तो यहाँ पे ये क्या है? दोनों सेट ए बराबर हम इसको बी लिख सकते हैं, सेट ए बराबर सेट बी, यानी उसमें एलिमेंट इक्वल होनी चाहिए और एलिमेंटों की जो संख्या है वो भी क्या होनी चाहिए, काउंटिंग है वो भी क्या होनी चाहिए, इक्वल होनी चाहिए। उसे तो हम बोलते हैं समान समुच्चय या इक्वल सेट बोल सकते हैं। अब इसके बाद में हमारे पास में आता है तुल्य समुच्चय। तुल्य समुच्चय क्या होता है उस पे हम चर्चा करेंगे। एक बात यहाँ पे और बता देना चाहूंगा भी, इसमें ये एलिमेंट चेंज करने पे, इसके क्रम चेंज करने पे एलिमेंट का सेट क्या है, इक्वल ही रहेंगे। ये नहीं है कि ये सेट नॉट इक्वल हो जाएंगे, कोई कंडीशन नहीं है ऐसी, ठीक है। सेट ये क्या रहेंगे, इक्वल ही रहेंगे। अब तुल्य समुच्चय देखो क्या है, इक्विवेलेंट सेट क्या है। अब देखो ये हमारे पास में है कि दो समुच्चय जिनके अवयवों की संख्या एक समान हो किंतु अवयव अलग-अलग हो सकते हैं, उन्हें तुल्य समुच्चय कहते हैं। अवयवों की संख्या समान हो सकती है, जैसे मैंने कोई ए सेट लिया, जैसे मैंने ए बी सी डी और मैंने कोई बी सेट लिया, जैसे एक दो तीन चार। अब देखो इसमें संख्या समान होनी चाहिए, अगर इसमें चार एलिमेंट है तो इसमें भी चार एलिमेंट आने चाहिए, अगर इसमें चार एलिमेंट है तो इसमें भी चार एलिमेंट आने चाहिए, लेकिन अवयव अलग अलग है। देखो इसमें तो ए बी सी डी है और इसमें काउंटिंग एक दो तीन चार है, लेकिन ये भी क्या है, तुल्य समुच्चय हैं। अवयवों की एलिमेंट की संख्या इक्वल होनी चाहिए, एलिमेंट अलग अलग हो सकते हैं। यहां तक क्लियर हुआ ना। अब चलते हैं नेक्स्ट पे। अब हमारे पास में आता है उपसमुच्चय किसे कहते हैं, यानी सबसेट किसे कहते हैं। अब उपसमुच्चय की परिभाषा देखो, यदि किसी समुच्चय ए का प्रत्येक अवयव समुच्चय बी का भी अवयव हो तो ए को समुच्चय बी का उपसमुच्चय कहते हैं। समुच्चय ए को बी का उपसमुच्चय कहते हैं। अब यहां से कोई एल, एक सेट मानो आप, आपने कोई सेट मान लिया ए, जैसे आपने मान लिया ए बी सी और डी। कोई बी सेट मान लिया आपने, जैसे आपने A B C D E F G H. अब ये देखो ए का प्रत्येक एलिमेंट क्या बी का एलिमेंट है? ए का ए बी सी डी चारों के चारों बी में है क्या? है। तो ए सेट बी का उपसमुच्चय कहलाएगा। तो ए सेट चेक कर सकते हैं आप, यानी ए है, ए है वो बिलोंग कर रहा है बी में, बी है वो बिलोंग कर रहा है बी में, सी है वो बिलोंग कर रहा है, सी है वो बिलोंग कर रहा है हमारे पास में बी में, और डी है वो बिलोंग कर रहा है बी में। हमेशा याद रखना, कभी भी सेट को लिखो तो कैपिटल लेटर से ही लिखना है, कैपिटल नंबर कैपिटल से ही दर्शाएंगे, capital A capital B capital. ये सेट को रिप्रेजेंट करने का तरीका है, ये कैपिटल से ही इसको रिप्रेजेंट करते हैं। इसकी डेफिनेशन समझ में आई, सबसेट किसे कहते हैं, ये भी क्लियर हुआ होगा आपके, और इसका प्रतीक भी आप जान गए होंगे सबसेट का, यानी ए सबसेट है बी का, ए सबसेट इक्वल बी, ये होता है इसका प्रतीक। यानी उपसमुच्चय किसे कहते हैं, सबसेट किसे कहते हैं। यहाँ पे ए सबसेट है बी का, यानी ए का प्रत्येक एलिमेंट बी में है, तो ए क्या है, बी का सबसेट है। अब आता है उचित उपसमुच्चय। उचित उपसमुच्चय किसे कहते हैं, प्रॉपर सबसेट किसे कहते हैं। यदि ए तथा बी समुच्चय इस प्रकार हैं, यदि दो समुच्चय ए और बी इस प्रकार के हैं कि ए सबसेट है B, A subset equal B तथा बी में से बी में ए से कम से कम एक अवयव अधिक हो तो ए को बी का उचित उपसमुच्चय कहते हैं। अब हमारे पास में ए कोई सेट है, जैसे एक, दो, तीन, और बी हमारे पास में कोई सेट है एक, दो, तीन और चार। कम से कम, कम से कम एक एलिमेंट अधिक होना चाहिए, मैक्सिमम तो कितनी हो सकते हैं, लेकिन कम से कम एक होना चाहिए, तब ए को बी का उचित सेट बोलते हैं। तो यहां से देखो, ए का प्रत्येक एलिमेंट बी में है, तो यहां, यहां से ए बी का सबसेट होगा, ए बी का सबसेट है तो इसमें एलिमेंट कितने हैं, इसमें एलिमेंट तीन है, इसमें एलिमेंट कितने हैं चार, तो कम से कम एक एलिमेंट तो ज्यादा है, तो हम बोल सकते हैं ए उचित, ए क्या है, ए को बी का उचित सबसेट बोल सकते हैं। यहां तक क्लियर हुआ भी एक एलिमेंट ज्यादा होना चाहिए, और ये क्या है, सबसेट भी होना चाहिए, ए बी का सबसेट भी होना चाहिए, और बी में एक एलिमेंट ज्यादा होना चाहिए। ए बी का सबसेट है, प्रत्येक एलिमेंट ए का बी के अंदर है और बी में एक एलिमेंट ज्यादा है ए से। अब हम चलते हैं नेक्स्ट। अब देखो उपसमुच्चयों की संख्या कैसे आती है, उपसमुच्चयों की संख्या कैसे निकालें भी हमारे पास में देखो इसकी डेफिनेशन के हिसाब से निकाल देंगे। यदि किसी समुच्चय ए में अन एलिमेंट है, अन अवयव हो, तो इसके उपसमुच्चयों की संख्या हमारे पास में टू की पावर n होती है। कितनी होती है, टू की पावर n होती है। चलो मैं यहाँ पे एक सेट लिख रहा हूं, जैसे मैंने लिख दिया ए बी सी डी लिख दिया। अब इसके उपसमुच्चयों की संख्या उप समुच्चयों की संख्या क्या हो जाएगी? उप समुच्चयों की संख्या इसमें हो जाएगी हमारे पास में दो की पावर चार। कितने एलिमेंट अभी? चार एलिमेंट हैं, और दो की पावर चार आप जानते हैं, जैसे दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, दो दुए चार, चार दुए आठ, आठ दुए सोलह। तो इसमें उप समुच्चय ए के उप समुच्चय कितने हो जाएंगे? सोलह हो जाएंगे। और उचित उप समुच्चयों की संख्या अगर निकालनी हो तो दो की पावर एन माइनस में दो करते हैं, दो की पावर एन माइनस में दो करते हैं। जैसे उसमें उप उचित उपसमुच्चयों की संख्या हमारे पास में कितनी हो जाएगी? चौदह हो जाएगी। सोलह माइनस में दो, हम उचित उपसमुच्चयों की संख्या कितनी हो जाएगी? चौदह हो जाएगी। और उपसमुच्चयों की संख्या कितनी हो जाएगी? दो की पावर चार यानी सोलह। जितने नंबर हैं, जितने इसमें एलिमेंट हैं, उनका क्या करना है? दो की पावर में उनको लिखना है। दो की पावर एन एलिमेंट है तो एन लगा दो, अगर पांच एलिमेंट है तो पांच, दो एलिमेंट है दो, एक एलिमेंट है तो एक लगा दो। दो की पावर एक, दो की पावर दो, दो की पावर तीन, इस प्रकार से उसकी संख्या आती जाएगी। अब हमारे पास में है वास्तविक संख्याओं के समुच्चय के उपसमुच्चय। अब वास्तविक संख्याएं के समुच्चय के उपसमुच्चय, जैसे हमारे पास में हम जानते हैं कि प्राकृत संख्याओं का सेट क्या होता है, यहां से लिखने एक बार अच्छे तरीके से समझाना। प्राकृत संख्याओं का सेट होता है एक, दो, तीन, चार, पांच, इस प्रकार से कंटिन्यू बढ़ता जाएगा, डैश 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 चलता जाएगा आगे। या अगर हम मैं पूर्णांक का लिखूं, जैसे मैं पूर्णांक को जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, पूर्णांक का लिखेंगे तो इनफाइनाइट, यहां से माइनस का दो, माइनस का एक, जीरो, एक, दो, इस प्रकार से माइनस इनफाइनाइट और प्लस इनफाइनाइट तक चलता जाएगा। ये हमारे पास में। अब ये देखो बी एन किसका सबसेट है, ये यानी नेचुरल नंबर में एक दो तीन चार पॉजिटिव नंबर है और वो जो कि पूर्णांक में आते हैं, ऑलरेडी आते हैं, तो हम यहां से ये बोल सकते हैं ना कि एन सबसेट है जेड का, एन है वो सबसेट है जेड का, बी एन के ऑल एलिमेंट जेड के अंदर है, जेड एक पूर्णांक है तो नेचुरल नंबर पूर्णांक में आएगा, यानी एन सबसेट हो सकता है जेड का, है यहाँ पे ऑलरेडी। अब देखो मेरे पास में परिमेय संख्या आती है, परिमेय संख्या, तो परिमेय संख्या को मैं क्यू से रिप्रेजेंट करता हूं, और परिमेय संख्या जितने भी ऑल एलिमेंट हैं इसके जेड में पूर्णांक में, जैसे मेरे पास में है माइनस के तीन है तो मैं माइनस के तीन को माइनस के तीन बटा एक लिख सकता हूं, माइनस के दो है मेरे पास में तो माइनस के दो बटा एक लिख सकता हूं, यानी प्रत्येक एलिमेंट के नीचे हम एक लगा सकते हैं, यानी इसको पी बटा क्यू के रूप में लिख सकते हैं। तो इस जेड में ये जेड के ऑल एलिमेंट क्यू में होंगे, यानी पी बटा क्यू के रूप में इसको आप लिख सकते हैं, ऑल एलिमेंट को लिख सकते हैं। तो यहां से ये बोल सकेंगे क्या कि जेड है वो सबसेट है क्यू का, जेड है वो सबसेट है क्यू का। अब ये तो हो गया परिमेय संख्या का। अब हमारे पास में आता है रियल नंबर। एक हमारे पास में होती है अप्रमेय संख्या। चलो अप्रमेय संख्या को आप जैसे लिखना चाहो उसे लिख देना, लेकिन एक बार के रियल नंबर समझो। रियल नंबर में क्या होता है, ऑल एलिमेंट आते हैं, नेचुरल नंबर आ जाएगा, आपके जो पूर्णांक है वो आ जाएंगे, आपकी जो परिमेय संख्या आ जाएगी और आपकी अप्रमेय संख्या आ जाएगी। तो ये भी क्या है, ये सभी का सबसेट है। तो आप देखो यहां से Q सबसेट होगा R का, होगा या नहीं होगा बताएं। Q subset हो जाएगा R का, क्या R में ऑल टोटल नंबर आते हैं, रियल नंबर आते हैं, तो यहां से Q subset हो जाएगा R का। अब T देखो, T मैंने अप्रमेय संख्या मान ली, T यहां से R तो रियल नंबर आप जानते हैं, T चलो मैंने लिख दिया अप्रमेय, अप्रमेय संख्याओं को मैंने T से रिप्रेजेंट कर दिया। तो क्या T भी सबसेट होगा R का? हाँ सर होगा। T यानी रियल नंबर में परिमेय संख्या और अप्रमेय संख्या दोनों होती है, तो अप्रमेय संख्याएं भी इसमें होगी, ऑल अप्रमेय संख्याएं होगी, तो T subset है R का। तो यहां से अगर ये आप ये बोल सकते हैं कि आप कि N सबसेट है Z का, Z सबसेट है Q का, Q सबसेट है R का और T भी सबसेट है R का, क्या N सबसेट है T का? क्या N सबसेट है T का? नहीं है, नहीं होगा। ठीक, N सबसेट है R का है और यहां से Z सबसेट है R का, ये तो हो जाएगा, ये तो तीनों कंडीशन इक्वल ही है। देखो N सबसेट है Z का, Z सबसेट है Q का और Q सबसेट है R का, तो N सबसेट हो जाएगा R का और Z भी सबसेट हो जाएगा R का, यहां तक क्लियर हो गया। लेकिन N सबसेट नहीं होगा, N not subset is not subset T। Clear हुआ? T हमारे पास में अप्रमेय संख्याएं होती है और n कभी अप्रमेय संख्या, जैसे अप्रमेय संख्या में छोटा सा एग्जांपल दो आपको, रूट दो, और रूट दो क्या है, एक अप्रमेय संख्या है जिसको हम p बटा q के रूप में नहीं लिख सकते और कभी भी नेचुरल नंबर में नहीं आती, यानी जितनी भी नेचुरल नंबर है, प्राकृत संख्या है, उसको हम p बटा q के रूप में आसानी से लिख सकते हैं। क्लियर हुआ यहां तक सब कुछ? चले नेक्स्ट पे चलिएगा।
अब हमारे पास में अंतराल आते हैं, जैसे ओपन इंटरवल और हमारे पास में जैसे विवृत अंतराल बोलते हैं उसको, क्लोज इंटरवल को हम संवृत अंतराल बोलते हैं। ओपन इंटरवल को इस प्रकार से शो किया जाता है, छोटे ब्रैकेट से। हम छोटी क्लासों में आपने पढ़ा होगा, सर ने बोला ये छोटा ब्रैकेट इस प्रकार से, इसको हम बोलते हैं ओपन इंटरवल। जिस जैसे इसके अंदर मैंने कोई नंबर लिखा फाइव और नाइन लिख दिया, इसको आप संख्या रेखा पे निरूपित करें तो संख्या रेखा पे किस प्रकार से निरूपित करेंगे, ये तो आपके पास में प्लस का इन्फानाइट चलेगा और ये आपके पास में संख्या रेखा पे माइनस का इन्फानाइट चलेगा, लेकिन आपको ये रिप्रेजेंट करना है। तो मान लिया यहाँ पे आपके पास में प्लस का फाइव आ गया और यहाँ पे आपके पास में नाइन आ गया, लेकिन इसके बीच बीच में वैल्यू है, इसके बीच बीच में वैल्यू है x की, x का मान है वो इसके बीच बीच में है, यानी इस न तो इस फाइव को लेना है न इस नाइन को लेना है। जैसे हमारे पास में यहाँ पे आ गया सिक्स, हमारे पास में यहाँ पे सेवन, यहाँ पे हमारे पास में एट, इस प्रकार से ये बीच के नंबर आएंगे। इसे हम बोलते हैं विवृत अंतराल यानी ओपन इंटरवल बोलते हैं। क्लोज इंटरवल क्या होता है, इसको रिप्रेजेंट करते हैं इस प्रकार से बड़े ब्रैकेट से। अगर इसके अंदर हमारे पास में जैसे फाइव है और आपने एक एग्जाम्पल नाइन ये नंबर ले ली दो, तो इसको हम संख्या रेखा पे किस प्रकार से निरूपित करते हैं, देखिएगा ये हमारे पास में प्लस का इन्फानाइट है, ये हमारे पास में माइनस का इन्फानाइट है। जैसे ये हमारे पास में एक नंबर फाइव आ गया, ये हमारे पास में एक नंबर नाइन आ गया। अब इसको संख्या रेखा पे निरूपित करेंगे तो पूरे को डायरेक्ट कर देंगे, क्योंकि इसको भी हमें साथ में लेना है, इसको भी हमें साथ में लेना है अब की बार, यानी अब की बार जो मान निकालेंगे संख्या रेखा पे, जैसे हमारे पास में पांच आ गया, छह आ गया, सात आ गया, आठ आ गया, ये नौ और ये पांच, ये पूरा टोटल मान आएगा x का। ये होता है हमारे पास में क्लोज इंटरवल यानी संवृत अंतराल। जब कभी भी हमें x की वैल्यू रखनी पड़े तो हम पांच और नाइन को, फाइव और नाइन को क्या है उसमें अंदर रख सकते हैं, और इसके अंदर अगर हमें वैल्यू रखनी पड़े तो पांच से कम, पांच से मैक्सिमम और नौ से कम, ये इसके अंदर अंदर की वैल्यू रखेंगे। जैसे हमने रख दिया पांच से मैक्सिमम, जैसे पांच पॉइंट एक रख, पांच पॉइंट जीरो जीरो एक रख सकते हैं, इसमें विवृत अंतराल ओपन इंटरवल की बात कर रहा हूं। और जैसे eight point nine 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 something रख सकते हैं, लेकिन नाइन कभी नहीं रख सकते, न फाइव रख सकते, लेकिन इसमें हम फाइव रख सकते हैं और नाइन भी रख सकते हैं। अब चलते हैं इसके नेक्स्ट पे। अब हमारे पास में आता है अर्ध संवृत अंतराल, और अर्ध संवृत अंतराल क्या होता है, सेमी क्लोज इंटरवल। और सेमी क्लोज इंटरवल क्या होगा, जैसे कई बार एक होता है आपके पास में इस प्रकार से, जैसे आपको दे दिया फाइव और नाइन, एक तरफ से है क्लोज, एक तरफ से ओपन। दूसरा है आपके पास में, जैसे आपको दे दिया फाइव और एक साइड से कर दिया क्लोज, एक तरफ से ओपन। तो इसको संख्या रेखा पे किस प्रकार से रिप्रेजेंट करते हैं। अब इसमें क्या है, फाइव को साथ में लेना है, फाइव को तो साथ में लेना है और नाइन को नहीं लेना। तो अब ये वैल्यूज आएगी एक्स की, यहां से हमारे पास में पांच आएगा, छह आएगा, सात आएगा, आठ आएगा, लेकिन नौ से कम कम पे रहेगा। किस पे रहेगा? नौ से कम पे रहेगा। जैसे एट पॉइंट समथिंग ले सकते हैं, लेकिन नौ कभी भी नहीं ले सकते। लेकिन ये इसका एकदम रिवर्स है, ये माइनस का इन्फानाइट, ये प्लस का इन्फानाइट है। अब ये हमारे पास में इसको तो ओपन ही रखना है, फाइव को, फाइव से मैक्सिमम लेना है वैल्यूज, फाइव नहीं लेना है, लेकिन इसको क्लोज कर दो। नाइन को साथ में लेना है तो हमारे पास में ये सिक्स, ये हमारे पास में सेवन, ये हमारे पास में एट और ये हमारे पास में नाइन। तो x की वैल्यू फाइव से मैक्सिमम और नाइन तक ले सकते हैं। यहां तक आपको क्लियर हुआ होगा बी हम सेट किसे कहते हैं, सेट कितने प्रकार के होते हैं, सेट को हम कितने रूप में लिख सकते हैं। जो जितने भी आपके डाउट थे वो क्लियर हो गए होंगे। ये आप क्लास कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। और आगे का जो introduction है, ये introduction कंप्लीट नहीं हुआ है, शायद एक क्लास और हो सकती है इसके introduction की। तो जितना introduction, एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने ये दो चैप्टर स्टार्टिंग के हैं अच्छे तरीके से पढ़ लिए तो आपको ये कोई भी कंपटीशन एग्जाम दोगे, जैसे, जैसे एयरफोर्स है, नेवी है, एनडीए है, उसमें भी ये काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है। और आपके जस्ट अगले साल की बात करें ट्वेल्थ की, तो ट्वेल्थ में भी यही चैप्टर लगेंगे ऐसे ही। अगर आपका बेसिक यहाँ से स्ट्रोंग हो जाएगा, सेट आप समझ जाओगे, सब कुछ यहाँ से क्लियर कर दोगे, तो नेक्स्ट जो भी ईयर आने वाला आपका ट्वेल्थ जो कि बोर्ड की क्लास है उसमें कोई डाउट नहीं रहेगा। वहां पे सर आपको यही बोलेंगे भी आपने ट्वेल्थ इलेवेंथ में पढ़ लिया होगा, इसके बाद में ये होता है। लेकिन अगर आप अच्छे तरीके से नहीं पढ़ोगे तो वहां पे डाउट ही डाउट होंगे। अगर अच्छे तरीके से पढ़ लोगे तो कोई डाउट नहीं होगा। तो आपके जितने भी डाउट हैं वो मेरे को कमेंट करके जरूर बताएं। क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे कुछ नए के साथ। जय हिंद, जय भारत।